हाई गाईस वेलकम बाक तो माई चानल और टोड़े इस गोई तो वी अनदर एपिसोड ऑफ हाश्टाग मेकप शेकप ऑन माई चानल सो आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही ब्यूटिफुल सा पिंकी ग्लोई मेकप लोग वीडियो पसं पिंक नहीं है तो मैं उनका ख्याल बहुत जादा रखती हूं उसके लिए आप कोई भी लिबाम यूज कर सकते हैं तेन अभी जो मिक्स मॉसम चल रहा है थंडा गरम ठंडा गरम इसके लिए मैंने जॉंस बेबी की फेस मॉश्राइजर लिया है आप चाहें तो कोई भी मॉ ये पिं की फेसिंटी मेंस सिर्फ यही मेकब प्रायमेर ही इसके बाद मैं यूज कर रही हूं and cook me कर रही हूं और इसको अप्लाय कर रही हूं और अबहुग हूंने को भी फांडिचन नहीं कर रही ह姓 कोई लिए बहुत-बहुत जादा मेकाप लोग कर रहे हूंज भी farout Naye नेके रिया पर बढ़े अच्छे से इसको ब्लेंड कर रही हूं और फिर मैं अपने makeup sponge को वेट कर रही हूं रोस वाटर के इससे एंदेन मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूं इस makeup stick को यूज करने का रिजन यह है कि यह बहुत शियर कवरेज देता है बहुत नाच्रल ग्लोइंग लोक आता है ऐसा नहीं लगता कि आपने बहुत ज़्यादा हेवी makeup किया है एंडे टाइम में हम सभी प्रिफर करते हैं कि बहुत ज़्यादा हेवी makeup लुक नाचीव हो बहुत ही अच्छे से makeup sponge से आप ब्लेंड कर सकते हैं आप चाहें तो beauty blender भी यूज कर सकते हैं और आप चाहें तो brush भी यूज कर सकते हैं मैं NYB का एक बहुत ही अचा concealer ले रही हूँ है मेरी skin tone के बहुत नजदी के बहुत light और highlighting concealer नहीं लिया है अपनी under eyes को अपने nose को अपने mouth के पास और अपनी eyelid को भी मैं इसी से prime कर रही हूँ सोदार जो मेरा eye shadow है वह बहुत popped up लगे और इसको फिर मैं make up sponge की help से अच्छे से blend कर रही हूँ make sure बहुत अच्छे से blend कीजेगा otherwise क्या होगा कि बहुत अधा cake की लगेगा और सब कुछ उठा उठा लगेगा लगेगा नहीं कि आपकी चेहरे में है एलन और का उसके बाद मैं use कर रही हूँ यह है dry foundation बट मैं इसको अपने make up को set करने के लिए use कर रही हूँ मैं heavy heavy जो है वो eye area और nose पे लगा रही हूँ जो rest of the बचा है ना वो मैं अपने face पे ले रही हूँ इसमें peachy orange shade है उसे मैं अपने दोनों आयलेट पे place कर रही हूँ अपने crease पे बहुत हलके हाथों से brush पकड़िएगा विकाज यह बहुत जाधा pigmented है देन दूसरा palette ले रही हूँ और इसमें से मैं यह बहुत ही beautiful साथ blending brush के help से pink color का shade ले रही हूँ और इसको मैं अपने middle of the eyelet पे place कर रही हूँ make sure कि आप इसको अच्छे से place कीजेगा और इसको अच्छे से blend out कीजेगा और crease तक बिल्कुल मत लेके जाएगा दने clean blending brush की help से आप सारा कुछ अच्छे से blend out कर लेजेगा blending brush से blend करते वक्त एक चीज का खास ख्याल रखेगा कि blending brush को भी dust off करते रहेगा otherwise ऐसा होगा कि उसमें से जो excess होगा वो remove नहीं होगा आप देख सकते हैं gradient effect आ रहा है orange और pink का यही मैं अच्छीव करना चाहती थी दिन इस palette में से मैं कि यह shade ले रही हूँ यह movish pink shade है इसका ना कुछ भी excess होता है don't worry blending brush लीजिए blend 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 कीजिए and then dust off कीजिए blend कीजिए अब I don't know यारी यह क्यों focus से हट गई मैंने बहुत ही प्यारा सा pink baby pink का लगा shimmer shade लिया है अपनी eyelid पे पूरे प्लेस कर रहे हूं glitter shade नहीं है shimmer shade है ताकि यह बहुत ही beautiful सा cool toned icy effect दे मुझे बस वो icy effect makeup look कितना प्यारा लग रहा है then मुझे थोड़ा सा कमी लग रही थी side में उस color की तो मैं हलका सा place कर रहे हूं ताकि बहुत ज्यादा light ना लगे makeup look and guys I am so much impressed कि जैसा achieve करना चारी थी वैसा आ रहा है then same palette में से मैंने बहुत यह beautiful सा pink color eyeshadow लिया है और इसको मैं pencil brush पे लेकर eyeliner की तरह apply कर रहे हूं पहले की time में क्या होता था कि बहुत ज्यादा black eyeliner नहीं apply करते थे सब लोग क्या करते थे colorful eyeliner की तरफ जाते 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 और काजल जाते लगाते थे और इसकी बाद मैं ले रही हूं music प्लार का जेल काजल और जेल कूल इससे मैं बहुत अच्छे से अपनी आलिक पर प्लीज कर रहे हूं make sure बहुत डाक काजल जीचेगा अपने प्लीज करने के लिए क्योंकि पहले की जो काजल होते थे थे बहुत डाक और बहुत इंटेंस होते थे टाइप लेन करना बिल्कुल मत भूलेगा वरना वो जो पहले वाला विंटिजी एफेक्ट आता ना वो होता मोटा दिखे दें में वेगा का ऐलाश कर लोई यूज करके अपने आलाश को कर रहे हूं और मेहां पर यूज कर रहे हों मेबलीन का हैप कल मस्कारा as I told you मस्कारा अप्लाइब करते वाद मेक शॉर अपने आईलाश को बहुत अच्छे से रूल की जीवा दो मिनिट बोल्ड कीजिए लाट वह रोलड अप लगें लोवर लाश लाइन को बिलकुल मत बूलेगा देन मैं सेम पिंक कलर लेकर अपने लोवर लाश लाइन पर एक शैड़ो का एफेक्ट दे रहे हूं बहुत ही खुबसूरत सा जरूरी है वह भी मिलानी का रोज ब्लश ले रहे हू प्लूशन का मोदा था तो जो फेस पे बहुत नाचरल ग्रो रहता था पिंक पिंक टाइप का आजकल ऐसा नहीं है तो उस टाइप का एक विंटिजी पिंकी ग्लो क्रियेट करने के लिए मैं इस तरीके से अप्लाइ कर रहे हूं डोंट वरी कुछ भी एक्सेस हैं ब्लेंड ब्लेंड कर लेंगे मेकप सेटिंग सेट हो जाएगा अब मैं यहां पर ले रहे हूं बिक फैन ब्रश वार इस से में सब ब्लेंड आउट कर रहे हैं ताकि कुछ भी एक्स्टा एक्सेस्ट ना लगें यहां पर मैं यूज करे हूं हुडा बीटू का हाइलाइटर यह टोन में रहना चाहिए वो मुझे ध्यान रखना है और लव दस हाइलाइटर अल्दो यतना पिग्मेंटिव नहीं है बट कुछ मेकप लुक्स के लिए बड़ा अच्छा लगता है नोज एरिया चेन एरिया और क्यूब को भी में अप्लाए कर रहे हूं और लुक और लुक अच्छा लगता है नोज फिसके माउट के पास पहुत ज्यादा वाइट लग रहा है शाथ कैमरे में आप लोगों को ना पता लग रहा हो तो मैं फिर से इसको वेट करके अप्लाए कर रहे हूं तो आट सब कुछ लाइट हो जाए देन मैं दो लिप्स्टिक ले रहे हूं मैं चाहरी है जैसा मेरा आई लुक है उसके क्वार्डिंग मैच करें बट मुझे लग रहे है लिप्स्टिक बहुत लाइट है तो मैं इसका सेकिंड शेयर उठा रहे हूं थोड़ा सा इसको डाक करें आप लाइट भी चोड़ सकते हैं बट मेरे फेस पे लाइट लाइट अच्छी नहीं लगती है तो मैं उडा कर रहे हूं और इटिंग आपनी अक्सेरी स्पेंट हैं लाइक मैं यह एरिंग अभी मैं आपको दिखारते हूं विद मैं ड्रेस द्रेस दुपाइन अपने लुक बट लुक आइस कैसा लग रहे है प्लीज कमेंट करके बताओ यार म मैं बहुत नर्वस हूं बिकास मैं में अच्छा सा एफेक्ट आ रहे है वह जो पिंक मैं चीव करना चाहती थी मैंने से वेस्टन ड्रेस के साथ पहना है ऑफ शूल्डर ड्रेस आप चाहें तो इसको बिलकुल इतने के साथ भी पहन सकते हैं यह बहुत ही अच्छा टोन दे साथ पहने एक और टेप आपको देना चाहती हूं ग्राब यूर को और टिक टाक आप चाहें तो इस मेकप लोग को थोड़ा सा और क्यूट बना सकते हैं अपने बालों का थोड़ा सा पाटिशन कीजिए अपने बालों को आगे से ट्विस्ट कीजिए जो बाल आगे निकल निकलने दीजिए और दोनों तरफ से अपने बालों को पीछे टिक टाक से से क्यूर कर लिजिए और इस तरीके का ब्यूटिफुल सा क्यूट लुक आपको अचीव हो जाएगा अगर आप अपने बालों को खोल के नहीं रखना चाहते हैं और पहले जैसे विंटेज तो मेक शूर यार इसको लाइक कर देना शेयर कर देना कमेंट करके बताना अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना सब्सक्राइब के विना बिल्कुल मत जाना और आम सो स्वारी फॉर देस ट्राप मुझे नहीं देखा मैं आप से मिलते हूं नहीं वीडियो में एक अच् या कि साथ तब तब कि लगना कि आल रगी का बाइब का बाइब